बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे youtube channel StudentsMedia में। मैं हूं राज, आप देख रहे हैं StudentsMedia YouTube channel. Bihar विश्वविद्यालय मुजफ्फरपुर उन्नीस सौ बावन में इसको स्थापित किया गया था पटना विश्वविद्यालय से। उस वक्त इसको सेपरेट करके अलग कर करके मुजफ्फरपुर में स्थापित किया गया। तब से लेकर के आज तक जो भी स्नातक में एडमिशन हुए, विश्वविद्यालय के इतिहास में पहली बार 2024 में 24 से 28 सेशन में एडमिशन की संख्या एक लाख उनसठ हजार तक पहुंची। अब इन छात्र छात्राओं का जो internal exam है, देखिए थंबनेल पर थोड़ा हम समझा देते हैं। 24 से 28 वाले आपका internal exam इसी महीने में होना है। और रहा बीस, तेईस से सत्ताईस वाले आपका 3rd semester का internal exam तब होगा जब आपके सेकेंड सेमेस्टर का रिजल्ट आ जाएगा। सेकेंड सेमेस्टर का रिजल्ट कब आएगा यह अभी तय नहीं है। एग्जामिनेशन कैलेंडर में जो मेंशन है डेट, वो डेट फेल होने वाला है, क्योंकि आपके जो एग्जाम्स हुए अभी तक के कॉपी चेकिंग की प्रक्रिया शुरू नहीं हुई है। ये थोड़ा हमारा बात हो गया। अब चलिए थोड़ा हम विस्तार से समझेंगे। पहले 24 से 28 फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्र छात्राएं, ये जो बड़ा सा हेडलाइन है स्नातक फ़र्स्ट सेमेस्टर का internal exam इसी माह, फिर भी एडमिशन के चक्कर में है कई कॉलेज। देखिए बहुत सारा कॉलेज है जिसको मान्यता 24 से 28 में बीए बीएससी बीकॉम में एडमिशन के लिए सरकार से लेट से मिला है, तो उसमें तो एडमिशन हुआ नहीं। अब वो कॉलेज चाह रही है कि यूनिवर्सिटी से डिमांड कर रही है कि एक बार और खोलिए ना वेबसाइट, 24 से 28 वाला में बीए बीएससी बीकॉम के लिए एक बार और दो तीन दिन के लिए आवेदन करवाइए। हम लोग को भी जो है कि हम लोग के कॉलेज में भी एडमिशन हो जाएगा, बच्चा सब ले लेगा ना, तो हम लोग तो बेकार चले जाएंगे, इस साल बर्बाद हो जाएगा। तो कुछ कॉलेज डिमांड कर रही है कि एक बार और वेबसाइट खोला जाए ताकि जो भी इंटर पास छात्र छात्रा है जो बच गए हैं, आवेदन नहीं किए हैं, वो आवेदन कर पाए। हालांकि इसमें पूरे विस्तार में यह समझा दिया गया है कि विश्वविद्यालय प्रशासन या वहां के अधिकारी ऐसे कोई विचार में नहीं है। अधिकारी कह रहे हैं कि जो होना था वो हो गया, अब इन लोगों का internal exam लिया जाना चाहिए। तो 24 से 28 के फ़र्स्ट सेमेस्टर के छात्र छात्राएं, आप लोग का internal exam total 6 paper का आपका एग्जाम है। 6 पेपर का आपको internal exam 30-30 number का आपके अपने संबंधित कॉलेज जहां पर एडमिशन है वहां पर देना होगा। परीक्षा फॉर्म फिलअप होने से पहले ही आपका internal exam हो जाएगा। रहा बात तमाम स्टूडेंट आपके एक्सटर्नल एग्जाम का जो यूनिवर्सिटी लेगी वो वाला आपका नवंबर में होना है। तो फ़र्स्ट सेमेस्टर का एग्जामिनेशन फॉर्म अक्टूबर में भरा जा सकता है 24 से 28 वाले। आप लोग इस चैनल से जुड़ जाइए लगातार 4 साल तक ए टू जेड घर बैठे तमाम जानकारी के लिए, वो भी सही और सटीक और सही समय पर ये चैनल आपको प्रोवाइड कराएगी। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर देखिएगा तो इस वीडियो को पॉज करके ये वाला पढ़ सकते हैं कि सर्वाधिक एडमिशन हुआ है अभी तक के 1,59,000।
अब रहा बात कि यहाँ पर नवंबर में फ़र्स्ट व थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा कराने का प्रस्ताव है। बिहार विश्वविद्यालय के परीक्षा विभाग को नवंबर में ही स्नातक की दो बड़ी परीक्षाएँ लेनी है। एक तेईस से सत्ताईस के थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा और दूसरा जो है देख पा रहे हैं जो कि दो नवंबर से प्रस्तावित है। इसमें लगभग एक लाख तीस हज़ार स्टूडेंट शामिल होंगे, जो कि तेईस से सत्ताईस वाला है। वहीं सत्र चौबीस से अट्ठाईस के फ़र्स्ट सेमेस्टर की परीक्षा इक्कीस नवंबर से प्रस्तावित है। विश्वविद्यालय की ओर से परीक्षा कैलेंडर बना करके राजभवन और उच्च शिक्षा विभाग को पिछले महीने ही भेज दिया गया है। इसमें से पता है क्या होगा, नवंबर में 24 से 28 के फ़र्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम हो सकता है, लेकिन तेईस से सत्ताईस सेकेंड सेमेस्टर के छात्र छात्राएँ, जहाँ तक मुझे लग रहा है आपके थर्ड सेमेस्टर का एग्ज़ाम दिसंबर लास्ट या जनवरी तक जा सकता है। बाकी इंटरनल वगैरह एग्ज़ाम थर्ड सेमेस्टर का लेना होगा तो जब आपके सेकेंड सेमेस्टर का रिज़ल्ट जारी होगा तब जो है कि विश्वविद्यालय आपके थर्ड सेमेस्टर का internal exam ले लेगी। थर्ड सेमेस्टर में कौन कौन से सब्जेक्ट आपको पढ़ने होते हैं तेईस से सत्ताईस वाले तमाम स्टूडेंट, उस पर मैंने डिटेल में वीडियो बना दी है। ये वाला थंबनेल देख करके वीडियो देख लीजिएगा और वीडियो जो है कि उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। थर्ड सेमेस्टर में आपको एमजेसी अब दो हो जाएगा, तो थर्ड सेमेस्टर में सब्जेक्ट चेंज हो गया है। अच्छा, 24 से 28 वाले भी आप है ना, आप भी देख लीजिएगा, एक न एक दिन ये गीत आपको भी गाना पड़ेगा, मतलब कि थर्ड सेमेस्टर में आपको भी तो जाना है ना, तो सब्जेक्ट सबका सेम रहेगा, भले सेशन यहाँ पर अलग अलग हो वो अलग बात है, लेकिन सिलेबस और सब्जेक्ट सबका सेम रहेगा। तो इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो बाकी तमाम स्टूडेंट 24 से 28 वाले आप लोग जो है कि परीक्षा की तैयारी में लगे रहिए। internal exam इसी महीने होगा। अब बाकी एक्सटर्नल एग्जाम के लिए जो है कि आपको अ, अगले महीने परीक्षा फॉर्म फिलअप होना शुरू हो जाएगा। बाकी आप लोग इस चैनल से अपडेट रहिएगा, हम आपको तमाम जानकारी समय समय पर देते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए।